Hey guys welcome back to the channel live and love life में हूँ Ruby I hope आप सब लोग अच्छे हो and safe हो So आज का वीडियो टॉपिक आप लोगों को thumbnail and title पर के समझ में आई गया So आज मैं आप लोगों के जट शेयर करने वाली हूँ What is in my makeup box आप लोग देख के समझ ही सकते हो यह मेरा makeup box है और बहुत ही cute सा है देखने में ऐसे लग रहा है बट भीतर में बहुत सारा space है यह वाला जो makeup box है मैं recently purchase किया So अभी देखने का पाला है कि इसके अंदर क्या-क्या है First of all मैं बोलना चाहती हूँ कि मैं कोई makeup artist नहीं हूँ मैं makeup करती हूँ खुद के लिए और मेरे पास बहुत सारा makeup का सामान भी नहीं है जितना है और जितना लेके मैं में मेरा makeup करती हूँ जैसे occasionally या daily basis वो ही makeup मैं आप लोग साथ share करने वाली हूँ आज I hope आप लोग को अच्छा लगेगा कि मेरा makeup box में क्या-क्या है मैं आप लोग साथ first time share करने वाली हूँ मैं ये वाला makeup box अभी open करने वाली हूँ तो open करने के बाद इसका look कुछ ऐसा है बहुत ही ज़्यादा cute सा है अंदर एक box है और यहाँ पे space है यहाँ पे space है आप लोग देख सकते हो सो चलिए मैं एक एक करके start करती हूँ सो first में आप लोग को जो चीज दिखाना चाहती हूँ वो है eye related तो first में share करती हूँ आप लोग साथ मेरा eyeshadow collection Huda Beauty का eyeshadow palette जो बहुत ही popular है और मेरे पास जो है वो nude shade का है इसके अंदर जो जो color है वो मुझे चाहिए था यह वाला palette देखके for sure आप लोगों को प्यार आ जाएगा तो palette देखिए ऐसे खुला हूँ और यहाँ पे एक बहुत अच्छा सा बड़ा सा mirror है यहाँ पे color में आप लोगों को दिखा दी हो six color है shimmery color आप लोगों को देख सकते हो में उपर एक eyeshadow color लगाया यह वाला color लगाया और उसके साथ एक shimmery add किया वो है यह वाला shimmery color आप लोग बताना कैसा लगा आप लोगों को eyeshadow palette में मेरे पास एक है 9 to 5 का लैक में eyeshadow palette यहाँ पर फोर आइशाडो से यहाँ पर फोर color है violet black beige color and golden color तो मेरे पास 3 eyeshadow palette है और में यूज करती हूँ black me iconic का जो काजल होता है यह वाला काजल में regular basis में मुझे काजल लगाना बहुत अच्छा लगता है 5-6 set का है जब भी खतम हो जाता है मैं एक साथ खरित लेती हूँ और एक काजल है brush लगाना पड़ता है jet black है बहुत ही कम use करती हूँ ओकेशन रहता है शादी बादी रहता है इसके साथ एक brush दिया हुआ है ऐसा एक brush आइलेनर में different different use करती रहती हूँ यह है color bar का eyeliner और यहाँ पर है black me 9 to 5 का eyeliner और यहाँ पर एक eyeliner है black me absolute का जो मेरा favorite है मैं लगाती हूँ अभी भी लगा हुआ है आप लोग देख सकते हो और यहाँ पर एक pencil eyeliner का end of way बहुत अच्छे से draw कर सकते है mascara में मैं यूज करती हूँ black me iconic का mascara जब भी यूज करती हूँ मैं यह वाले यूज करती हूँ और कभी कभी मैं यह वाले यूज करती हूँ color bar का color bar का जो mascara है यहाँ पर देखिए दोनों साइट ही खुला जाता है एक साइट है light mascara जैसे regular business पर हम लोग अगर कई पर जाते है वैसी यूज कर सकते है volume mascara बतलब यह eyelashes को थोड़ा सा बड़ा और volume देता है फीड में आती हूँ फेस में primer और जो base यूज करती हूँ वो है color bar का so foundation में जो यूज करती हूँ वो है NC40 का MAC का foundation जो studio fix से लोग देख सकते हो यह वाला foundation में यूज करती हूँ यह वाला foundation occasionally या कई पर घूमने जाओ या dinner में जाओ थोड़ा सा party में जाओ तब में यह वाला foundation यूज करती हूँ और regular basis में यह वाला foundation यूज करती हूँ मेबलीन का fit me foundation इससे पहले में यूज करती थी ऐसे daily basis जब में इंडिया में रहती थी ऐसे लैक मी 925 का CC cream है ता है न के उपर compact लगा लेती थी यहाँ पे में बहुत टून्टा लैक मी 925 का CC cream नहीं मिला और compact में यूज करती हूँ NC40 MAC का studio fixed foundation मुझे बहुत पसंद है और यह में regular basis में यूज करती हूँ यहाँ पे एक mirror है और यहाँ पे foundation है और इसके अंदर है इसका जो यह वाला पॉफ है अभी मैं आप लोगों इसा चेयर करने वाली हूँ मेरा lipstick collection bobby brown का lipstick अभी जो मैं lipstick लगा के रखी हूँ आप लोग देख सकते हो rich cocoa ऐसा color है Maybelline New York का यह वाला color क्या मैं आप लोगों को हाथ में लगा के दिखा हूँ कौन सा color है यह ठीके लगा के दिखाती हूँ देखिए यह वाला color ऐसा है बहुत अच्छा color है आप लोग देख सकते हो थार्ड जो मैं दिखाने वाली हूँ Flower का Marcel Matte यह भी मैं यह से purchase किया यह से इसका color भी मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ बहुत अच्छा pink color है second one फीर मेरे पास एक है lotus का lipstick जो regular basis में कभी-कभी use करती हूँ बहुत अच्छा लगता है यह देखिए and fourth one है Revlon का जो थोड़ा सा pinkies type का है बट natural है बहुत ऐसा fifth one है Latme Absolute का ऐसे थोड़ा सा deep maroon type का बोल सकते हो यहाँ पर लगाती हूँ यह वाला color है सुगर का में यह रेट वाला color यूज करते हूँ रेट जो है ना बहुत रीच color है and बहुत अच्छा लुक्स देता है यह वाला रेट एक दम रूबी रेट टाइप का है, मेरा नाम भी रूबी है तो रूबी रेट टाइप है, सुगर का और भी एक रेट कलर का है, और उसके बात मैं जो ब्लाशर यूज करती हूँ, वो है कोवरगल का, कोवरगल का इवाला ब्लाशर भी बहुत अच्छा है, आप लोग देख स सत्यों, थ्री टाइप का सेड है, हाइलाइटर में यूज करती हूँ, मेबलीन का, मेबलीन नियॉयर का मास्टर क्रोम, मुझे बहुत पसंद है, और जो कॉंटोर में यूज करती हूँ, ब्यू का यह वाला कॉंटोर, यह पर दो सेड है, एक थोड़ा सा डार्क है और में यह वाला मेकप स्प्रे यूज करती हूँ, कलर बढ़ का, मुझे और एक और करना पड़ेगा, यह पर कुछ ब्राशेश शेट है, आप लोग देख सकते हूँ, यह वाला ब्राशेश शेट आई मेकप के लिए, या फाउंडिशन लगाने के लिए, या पॉंपैक्ट ल कर सकते हैं, और इस साथ से फिल कर सकते हैं, यह वाला बहुत ही अजीब सा लग रहा था, और मुझे इतना पसंद भी नहीं आया, यह ही था मेरा मेकप कलेक्शन का वीडियो, आई होप आप लोगों को अच्छा लगा, अगर मेरे मेकप बॉक्स में आप लोगों को कुछ भ मुझे बताना, अगर आप लोगों को देखना है मैं कैसे मेकप करती हूँ, तो प्लीज लेट मी नो इन दी कॉमेंट सेक्शन, यह वाला वीडियो इतना ही तैक, अगर वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा, तो प्लीज दू लाइक, शेर, सब्स्क्राइब और कमेंट व मुझे अगर वीडियो इतना है